नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ ration card number से आप लोग आधार कार्ड कैसे घर बैठे निकाल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही आसान काम है और आप लोग खुद कर सकते हैं अपने मोबाइल से घर बैठे ration card number से आधार नंबर सबका। यानी ration card में आपके जितने भी मेंबर्स हैं, मेंबर्स मतलब जुड़े हुए हैं, उन सबके आधार कार्ड का नंबर आप लोग निकाल सकते हैं। बहुत ही आसान काम है दोस्तों और आप लोग अपना फ़ोन से ही निकाल सकते हैं। तो आइए दोस्तों जानते हैं कैसे निकालते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को गूगल ब्राउज़र ओपन करना पड़ेगा। जैसे मैं यहाँ पे ओपन करके आप लोग को दिखाती हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च बॉक्स में ई पी डी एस लिखना पड़ेगा। उसके बाद सर्च करना पड़ेगा। सर्च करने के बाद दोस्तों आप लोग को ये दिख रहा है R C R C detail. तो दोस्तों आप लोग को इस पर क्लिक करना है। तो इस पर क्लिक करते हैं, आइए करते हैं। आरसी डिटेल पर क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार का पेज खुलकर ओपन हुआ। दोस्तों देख सकते हैं, अब आप लोग को अगर आप लोग शहरी क्षेत्र से है और आपको मतलब ration card से आधार नंबर जानना है तो आप लोग को अर्बन, ये जो अर्बन दिखता है वहाँ पे आप लोग को क्लिक कर कर आप जिस भी ज़िले में रहते हैं वो ज़िला को आप लोग को सिलेक्ट करना है। अगर आप लोग ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो आप लोग को रूरल में क्लिक करना होगा। इसमें क्लिक करेंगे और उसके बाद आपका जो भी ज़िला है उसको आप लोग सेलेक्ट करेंगे। तो आइए मैं सेलेक्ट करके आप लोग को दिखाती हूँ। जैसे कि दोस्तों मैं मैं मेरा यहाँ पे समस्तीपुर है, तो मैंने इस समस्तीपुर यानी मेरा यही है ज़िला, तो मैं इसको सिलेक्ट की। और यहाँ पे आप लोग को दिख रहा है ration card number, तो आप लोग को अपना ration card number यहाँ पे सेलेक्ट करना है, यहाँ पे लिखना है। तो आप लिखिएगा और मैं अभी आपको लिख कर दिखाती हूँ। दोस्तों देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लिख लिया है। अब आप लोग को एक और ऑप्शन दिखता होगा दोस्तों, यहाँ पे लिखा है सर्च। ये जो सर्च आप लोग को दिख रहा है इस पर आप लोग को फिर क्लिक करना है, यानी ration card number लिख कर इस पर क्लिक करना है सर्च बॉक्स पे। तो सर्च पे मैंने क्लिक किया। दोस्तों सर्च पे क्लिक करने के बाद हमारे ration card में जितने भी मेंबर्स हैं, उन, उनके फादर्स हैं, उनका एज कितना है और उनका आधार नंबर, मतलब पूरा सब कुछ इसमें डिटेल आप लोग का निकल चुका है, जैसे कि आप लोग इसमें देख सकते हैं।
ये मेरा ration card number है और इसमें सबका निकल गया है, जितनी भी मेरा मेंबर्स हैं, फादर्स हैं, सबका इसमें निकल चुका है। अब दोस्तों, अब आप लोग का सबसे ख़ास बात ये है, अब आप लोग मुझे ये कहेंगे कि आधार नंबर तो निकल गया, लेकिन आधार नंबर आधा ही दिख रहा है। दोस्तों, सबसे ख़ास बात ये है कि मैं आधार नंबर आप लोग को ऐसे इसलिए करके मैं दिखा रही हूँ क्योंकि इस नंबर को हम लोग सिक्योरिटी करके रखते हैं, इसलिए रखते हैं ताकि आज आप लोग जानते होंगे कि आजकल ऑनलाइन ही सब कुछ होता है। तो मतलब अगर कोई को, अगर किसी व्यक्ति को ration card number मालूम हो गया तो वो उसका आधार कार्ड नंबर निकाल सकता है, या फिर आधार नंबर निकल गया तो वो उससे बहुत कुछ कर सकता है। तो आप लोग को उसमें बहुत ही दिक्कत आ सकती है। फिर आप लोग कहेंगे, फिर आप लोग को बहुत सारी परेशानियाँ हो सकती है। अगर आप लोग को, अगर आप लोग को मैं ये भी कहना चाहती हूँ, अगर आप लोग को आधार नंबर मतलब ये सब जानना है तो उसके जानने के लिए आप लोग को मेरे डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक है, आप लोग वहाँ पे जाके क्लिक करके मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं आप लोग को आपका जो भी मेंबर्स का आधार नंबर जानना है और लेना है तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं वहाँ पे अपना लिंक दी हूँ इंस्टाग्राम का, आप लोग वहाँ से जाके क्लिक करके मुझे मैसेज कर सकते हैं। ओके बाय फ्रेंड, फिर मिलते हैं न्यू अपडेट में।